हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं बहुत ही खस्ता और मज़ेदार आलू की patty की recipe. यकीन करें आप लोगों ने आज से पहले किसी भी बेकरी से भी इतनी खस्ता और मज़ेदार patty लेकर नहीं खाई होगी जो मैं recipe आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाली हूँ। एक बहुत ही मज़ेदार और सिंपल सी आलू की स्टफिंग की recipe भी आप लोगों के साथ इसी वीडियो में शेयर की जाएगी। तो कौन से सीक्रेट टिप्स एंड ट्रिक्स है जो आप लोग इस recipe को फॉलो करके अपनी मज़ेदार patties घर में बना सकते हैं, सारा आप लोगों को आज मैंने बताना है। Recipe को आपने फुल वॉच करना है। Recipe अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए अब हम अपनी इस recipe को बनाना शुरू कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले देखिए हमने यहाँ पर डो तैयार करनी है अपनी patty की। तो इसके लिए मैंने एक कप मैदे का ले लिया जिसको हमने अच्छे से छान लिया और वन टीस्पून इसमें नमक शामिल कर दिया और नमक के साथ ही इसमें टू टीस्पून हम ऑयल ऐड कर देंगे। और ऑयल डालकर अब हम यहाँ पर कर लेंगे अच्छे से मिक्स। ऑयल की जगह आप लोग डो में घी का यूज़ भी कर सकते हैं, जिसका भी यूज़ करेंगे। ये हम इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि जो हमारी डो है वो खस्ता तैयार हो बाद में। तो अब देखिए यहाँ पर मैं मुट्ठी यहाँ पर आप लोगों को बंद करके दिखा रही हूँ तो मिक्सचर जो है वो अच्छे से बाइंड हो रहा है। तो इसका मतलब है हमारी यहाँ पर डो तैयार हो चुकी है। अब बस हमने इसमें पानी ऐड करके अच्छे से डो को गूंदना है। तो यहाँ पर डो गूंदते हुए आप लोगों ने सबसे पहले जो बात का ख्याल रखना है, पानी आप लोगों ने एक ही दम ज़्यादा ऐड नहीं कर देना, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। बड़े तहम्मुल से हमने डो तैयार करनी है, क्योंकि अगर हमारी डो अच्छी तैयार होगी तभी तो हमारी जो आगे patty है वो खस्ता और मज़ेदार तैयार होगी। तो देखिए यहाँ पर हमारी डो तैयार हो चुकी है, अच्छे से हमने इसे गूंद लिया है। तो अब देखिए इस तरह से हम इसको अच्छे से यहाँ पर बंद करते हैं और अब साइड पर रख देंगे। आधे घंटे की रेस्ट देंगे हम अपनी डो को और तब तक हम अपना टाइम तो बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे। तब तक हम अपनी मज़ेदार स्टफिंग तैयार कर लेते हैं patties के लिए, जो कि नहायत आसानी से बनकर तैयार होगी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपका। तो ये यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें हमने टू टू थ्री टेबल स्पून अपने पैन में ऑयल ऐड कर दिया और उसके अलावा वन टीस्पून हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे और साथ ही वन टेबल स्पून यहाँ पर मैंने क्रश्ड हरी मिर्चें ली हैं। तो ये दोनों चीज़ें डालने के बाद अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए हमने इन्हें भूनना है ताकि ऑयल में अच्छा सा जो लहसुन का कच्चापन है वो भी ख़त्म हो जाए और हरी मिर्चों का फ्लेवर भी आ जाए। तो देखिए एक मिनट गुजर जाने के बाद यहाँ पर एक बार मिक्स करते हैं और अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे जिससे हमारी फिलिंग में टेस्ट आएगा। मसाले भी सारे हम वो यूज़ करेंगे जो हर घर में मौजूद होते हैं। तो सबसे पहले ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून नमक। नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लें। और ये यहाँ पर हमने वन फोर टी स्पून गरम मसाला पाउडर का लिया और इसके साथ ही हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर और ये साथ ही वन टीस्पून चाट मसाला ऐड कर देंगे, one teaspoon red chilli flakes add कर देंगे और लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून साबुत धनिया लिया था मैंने, जिसको हमने अच्छे से कूट लिया। ये हम इसमें शामिल करेंगे क्योंकि धनिया को जब हम क्रश करके ऐड करते हैं तो उसकी प्यारी सी खुशबू निकल कर आती है हमारी फिलिंग के अंदर। तो देखिए यहाँ पर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया, एक मिनट के लिए भूना है। अब थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो जले ना और मसालों की अब अच्छी सी बुनाई कर लेंगे। फिर हम इसके बाद आगे इसमें चीज़ें ऐड करते हैं।
देखिए यहाँ पर मसाले की बुनाई हो चुकी है माशाल्लाह से, बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है इस वक्त किचन में। साथ ही अब हम इसमें तीन अदद आलू मैंने लिए हैं और आलूओं को हमने पहले ही बॉईल करके इस तरह से छील कर मैश कर लिया, ये हम इसमें शामिल कर देते हैं और अब कर लेंगे अच्छे से मिक्स ताकि जो मसाले हैं वो आलू में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो देखिए बस यही चीज़ें हैं जो हमारी फिलिंग में जानी थी और कितनी ये आसान फिलिंग की recipe है। आप लोग इस स्टफिंग को कभी भी तैयार कर सकते हैं, अपने घर में कोई चीज़ मौजूद हो ही नहीं सकता कि ऐसे जो हमने इसमें चीज़ें ऐड की हैं वो किसी घर में मौजूद ना हो। सिंपल मसाले डाले हैं बस। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें वन फोर टी स्पून हल्दी शामिल कर देंगे और हल्दी डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। हल्दी डालने से फ्लेवर तो मज़ेदार आता है, उसके अलावा फिलिंग का जो कलर है वो भी प्यारा हो जाता है। तो chicken की फ़िलिंग तो देखें आम रूटीन में खाई जाती है, लेकिन आलू की फ़िलिंग का जो मज़ा आता है ना, यकीन करें वो जो हम स्टॉल से लेके समोसी रोल खाते हैं ना, उसी तरह का मज़ा आपको घर में मिलेगा। और ये बेकरी से भी बहुत ज़बरदस्त हमारी patties तैयार होंगी। तो देखें अल्हम्दुलिल्लाह हमारी यहाँ पर स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है patties की। इसको हम साइड पर करते हैं, ठंडा होने देते हैं और उसके अलावा हम अपना यहाँ पर जो आगे का काम करना है वो कर लेते हैं। अब देखें अब हमने यहाँ पर अपनी एक सीक्रेट स्लरी तैयार करनी है जिससे जो हमारी patties है उसकी लेयरिंग हम जो करेंगे वो खस्ता बनकर तैयार होगी। तो ये हमने यहाँ पर टू टेबल स्पून मैदे का लिया और साथ ही हम इसमें टू टेबल स्पून ऑयल ऐड कर देंगे और ये दोनों चीज़ें आपस में मिक्स कर देंगे अब अच्छे से यहाँ पर। तो देखें बिल्कुल स्मूथ हमारी यहाँ पर स्लरी तैयार होनी चाहिए। ये देखें जैसे आपको अभी ये कंसिस्टेंसी मैं दिखा रही हूँ बिल्कुल ऐसे ही आपका होना चाहिए। अगर आप लोगों का अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा तो आप इसमें वन टेबल स्पून ऑयल का और ऐड कर सकते हैं और फिर ऐसा अपना स्मूथ सी स्लरी तैयार कर लें patties के लिए। होप सो आप लोगों की भी स्लरी तैयार हो चुकी होगी। तो अब आगे का काम बताते हैं आपको, बस साथ साथ करते रहें आप भी जैसे मैं आपको बता रही हूँ। देखें डो को रखे हुए भी आधा घंटा हो चुका है। तो अब पहले हाथों की मदद से ऐसे हम रोल कर लेंगे और अच्छे से देखिए हमने इस तरह से लंबाई में रोल कर लिया। अब हम इसके चार पीसेस कट कर लेंगे। तो एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं, देखिए हमने एक कप मैदा लिया और एक कप मैदे से माशाल्लाह हमारी के आठ patties बनकर तैयार हो जाएंगी घर में, वो भी बिल्कुल परफेक्ट और बहुत ही खस्ता। तो आप लोगों को बेकरी की वो महंगी patties लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जब आप लोग ये patty को घर में बना लेंगे और घर वालों को भी यकीन नहीं आएगा कि आप लोगों ने ये patty खुद से घर में बनाई है या बेकरी से मंगवाई है। तो अब देखिए यहाँ पर पेड़े हमने सारे उस तरह से कट करके बना लिए। काउंटर पे थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और अब पहले हम अच्छे से रोल कर लेते हैं इसे, ये जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। तो अगर आप लोगों को मेरी ये recipe अच्छी लगे, recipe को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। Recipe में मेहनत तो है, टाइम भी आपका लगेगा, लेकिन चीज़ बहुत ज़बरदस्त बनकर तैयार होगी। ये देखिए हमने अच्छे से बेल लिया, मैं आपको दिखा रही हूँ। बिल्कुल हमने ज़्यादा मोटा नहीं बेला, नॉर्मल बेल लिया। और अब यहाँ पर हम अपनी जो स्लरी तैयार की है स्पेशल सीक्रेट, ये ऐड कर देंगे और यहाँ पर अच्छे से पूरी अपनी जो रोटियाँ हमारी इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। और अब देखिए यहाँ पर स्प्रेड कर दिया। अब हम इस पर डस्ट कर देंगे यहाँ पर मैदा और मैदा भी सारी अपनी इस रोल पे अच्छे से स्प्रेड करेंगे। तो इससे पहले भी मैंने आप लोगों के साथ ramadan special बहुत रेसिपीज़ शेयर की हैं ऑलरेडी, तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसके अलावा मैंने आप लोगों के साथ ब्रेड patty की recipe शेयर की है जो आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगी, आप देख सकते हैं इसे। आप देखें यहाँ पर मैदा भी हमने सारी जगह पे अच्छे से स्प्रेड कर दिया। अब एक साइड को यहाँ से उठाएंगे और बंद कर देंगे और दूसरी साइड को भी सेम इसी तरह से कवर कर देंगे। बस ये देखें इस तरह से हाथों की मदद से हल्का सा प्रेस करेंगे। और अब फिर से हम यहाँ पर जो स्लरी हमारी हमने तैयार की है अपनी मैदे और ऑयल की, ये ऐड कर देंगे इस तरह से। और ये स्टेप्स जो मैं आपको बता रही हूँ आप लोगों ने इन्हें एज it is follow करना है। इसी तरह से फॉलो करेंगे तो आपकी खस्ता जो patty है वो बनकर तैयार होगी। फिर से मैदा डस्ट कर देंगे और एक एक लेयर जो है वो आप लोगों को बाद में महसूस होगा, जो आप लोगों ने मेहनत की है उसका फल भी आप लोगों को मिला है। तो देखें इसी तरह से अब हम यहाँ से उठाएंगे और बंद कर देंगे और यहाँ से भी देखें अच्छे से इक्वल रखकर फिर प्रेस कर देंगे। और लास्ट पे यहाँ पर अब हमारा स्टेप है यहाँ पर लेयरिंग का। तो बस ये देखें पहले अच्छे से सीधा कर लेते हैं और अब फिर से हम इस पर वही स्लरी लगाएंगे, पूरे में लगाकर स्प्रेड करेंगे। तो इससे पहले मैंने आप लोगों के साथ keema kachori की recipe भी शेयर किया, आलू कचौरी की भी recipe शेयर की है और समोसे की recipe भी शेयर की है। और उसके अलावा मैंने आप लोगों के साथ मेक एंड फ्रीज़ चार डिफरेंट snacks की रेसिपीज़ भी शेयर की हुई हैं। तो इसका मतलब ऑलरेडी मैं आप लोगों के साथ ढेर सारी recipe शेयर कर चुकी हूँ जो आप लोग रमज़ान में अभी हर इफ्तार में बना सकते हैं और घर वालों को हर रोज़ नई नई चीज़ें खिला सकते हैं, क्योंकि पकौड़े वगैरह तो हर इफ्तार में बनते हैं, लेकिन ये नई नई चीज़ें ट्राई करें, रोज़ेदार भी खुश होंगे और आप लोगों के घर वाले भी खुश होंगे। तो देखें यहाँ पर हमने अच्छे से सब कुछ करके बेल लिया और अब इसके बाद हमने यहाँ पर कर देना रोल। और ये आप लोगों ने टाइट रोल करना है, लूज़ बिल्कुल भी रोल नहीं करना, नहीं तो आप लोगों के बाद में जो लेयर्स हैं वो आपस में अच्छे से अटैच नहीं होंगी और फिर काम ख़राब हो सकता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। अब देखिए यहाँ पर रोल हमारा तैयार हो चुका है। तो अब नाइफ, किसी भी शार्प नाइफ़ आपने लेनी है, इस तरह से कट कर लें या धागे की मदद से करना चाहते हैं उससे भी कर सकते हैं। लीजिए यहाँ पर देखें आपको लोगों को लेयर्स नज़र आ रही होंगी कितनी ज़बरदस्त हमारी तैयार होगी। सारे हम इसी तरह से तैयार कर लेते हैं। तो देखें माशाल्लाह से यहाँ पर हमारी सारी जो potato patties के लिए हमारे पेड़े हैं तैयार हो चुके हैं, बिल्कुल परफेक्ट हमारे ये रोल्स तैयार हुए हैं। इनको हम साइड पर करते हैं और काउंटर पे मैदा डस्ट कर लेंगे और अपना एक रोल ले लेते हैं और फिर आपको बताते हैं। तो देखिए यहाँ पर अब ये जो लेयर वाली साइड है इसको आपने नीचे रखना है और जो बाहर वाली साइड थी उसको आपने ऊपर वाली साइड पर रखना है। तो इसी तरह से करना है, नहीं तो अगर आप नीचे वाली लेयर ऊपर कर देंगे तो काम ख़राब हो जाएगा। इसलिए छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, छोटी छोटी सी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो आप लोगों ने डो में फॉलो करनी है, लेयरिंग में फॉलो करनी है, तो तभी आप लोगों की ये बेकरी से भी बेहतर patty घर में बनकर तैयार होगी। देखिए बस हमने अभी इतना बेलना है और इसके बाद अब हम इसको स्क्वेयर शेप में कट कर लेंगे। साइड्स ये जो आपको नज़र आ रही है इनको रिमूव कर दें सारी।
तो ये देखें इस तरह से कट हो चुका है। अब हम यहाँ पर पहले इसकी चारों साइड्स पर पानी लगा लेंगे ताकि बाद में जब हम अपनी patty को सील करेंगे तो अच्छे से बंद हो जाए, खुले ना। और अब यहाँ पर बारी आती है हमारी बहुत ही लजीज और जायकेदार स्टफिंग की जो हमने आलू से तैयार की है। ये हम इसमें रख देंगे क्योंकि हर रोज़ या बार बार chicken की फिलिंग खा खा कर भी बंदा थक जाता है। तो मैंने सोचा आज आप लोगों के साथ आलू की स्टफिंग के साथ ज़बरदस्त patty की recipe शेयर करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर अब अच्छे से यहाँ पर हमारी ये patty तैयार हो चुकी है। ये आपको दिखा देती हूँ जो साइड्स हैं बस आप लोगों ने इनको बस अच्छे से सील कर देना ताकि बाद में फ्राइंग के वक्त खुले ना। अब सारी इसी तरह से तैयार कर लेते हैं पहले। तो लीजिए देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सारी ज़बरदस्त patties बनकर तैयार हो चुकी हैं। अब यहाँ पर बारी आती है फ्राइंग की। तो फ्राई करते हुए भी आप लोगों ने जिस ख़ास बात का ख्याल रखना है, पहला तो ये कि आप लोगों ने ऑयल को गर्म नहीं करना। ये देखें आप लोगों को नज़र आ रहा होगा मैंने इसमें patty ऐड की है तो जस्ट बिल्कुल हल्के हल्के लाइट से बबल्स आ रहे हैं क्योंकि ऑयल आप लोगों ने पहला काम ये करना है, बिल्कुल भी गर्म नहीं करना ज़्यादा। और दूसरी बात, फ्लेम आप लोगों ने लो रखनी है, मीडियम भी नहीं करनी, हाई भी नहीं करनी। स्टार्टिंग में आप लोगों ने फ्लेम को लो रखना है ताकि जब आप लोग फ्लेम को लो रखेंगे तो जो हमने अपनी लेयरिंग की है इस ज़बरदस्त patty की, इतनी मेहनत जो की है तभी वो खुलेगी। और ये देखें अब आप लोगों को नज़र आ रहा होगा यहाँ पर हमारी patty की लेयरिंग खुल रही है बहुत ज़बरदस्त। और अब हम यहाँ पर साइड टर्न करते हैं तो देखें माशाल्लाह से किसी भी बेकरी से कम हमारी ये patty नहीं लग रही और ये हमने घर में तैयार किया है। माशाल्लाह से देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारी यहाँ पर लेयरिंग्स लग रही है, मेरा तो दिल खुश हो गया। आप लोग भी इस recipe को ज़रूर से ट्राई करें, बहुत ही आसान recipe है, थोड़ी सी मेहनत है लेकिन स्टेप्स बहुत ईजी ईजी हैं जो आप लोग फॉलो कर सकते हैं। अब इसी तरह से हम मीडियम लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे और प्यारा सा कलर दे देंगे। ये देखिए माशाल्लाह अब आप लोगों को लेयर नज़र आ रही होंगी हमारी patties की। देखिए माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितनी ज़बरदस्त तैयार हो गई हैं। किसी भी टिश्यू पेपर पर अभी इन्हें निकाल लें ताकि बाकी का एक्स्ट्रा सारा ऑयल ड्रेन हो जाए। तो देखिए अब आप लोगों को अभी भी क्या बेकरी से लाने की ज़रूरत है, बिल्कुल भी नहीं। एक कप मैदे में ढेर सारी आप ये अपनी patties घर में बना सकते हैं। सारी फ्राई करते हैं और फिर टी शर्ट करके आपसे इनकी फाइनल लुक शेयर करते हैं। तो लीजिए देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त खस्ता और मज़ेदार हमारी यहाँ पर potato patties बनकर तैयार हो चुकी हैं। केचप के साथ हम इसे सर्व करें और ये देखें आप लोगों को नज़र आ रही होगी एक एक लेयर कितनी ज़बरदस्त यहाँ पर हमारी तैयार हुई है और कितनी खस्ता बनकर तैयार हुई है। अंदर स्टफिंग चेक करें आप लोग जो हमने आलू की ऐड की है। तो जब आप लोग इसे खाएंगे यकीन करें ना आप लोगों को समझ में आएगा कि आप लोगों ने खुद से बना लिया और ना ही आपके घर वालों को यकीन आएगा कि आप लोगों ने, घर वाले भी पूछेंगे कि कौन सी बेकरी से मंगवाई है। तो recipe को आपने बस शुरू से लेकर एंड तक फॉलो करना है। Recipe अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे। तो फिर नेक्स्ट किसी मज़ेदार सी वीडियो से मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।